Hello friends, welcome to my channel Maths Booster चलिए इस वीडियो में सुरू करते हैं चैप्टर थी rational number as decimal का worksheet 1 तो यहाँ पर concept for worksheet 1 बनाने के लिए कुछ भी नहीं था इसलिए मैंने नहीं बनाया सीधे सुरू करते हैं worksheet 1 चलिए देखे क्या है Express the following rational numbers as decimals तो आपको यहाँ पर कुछ rational number दिए गए है जिसको आपको decimal में convert करना है ठीक है तो किसी भी rational number को हम decimal में आसानी से कब convert कर सकते हैं जब उसका denominator 100 के form में हो यानि कि 10, 100, 1000, 10,000 लाग के form में हो चलिए कुछ आपको example देते हैं जैसे दिखे हैं यहाँ पर हमने लिखा है 53 by 100 ठीक है तो हम इसको decimal में change करेंगे तो क्या हो जाए गासे देखेंट्स 0.53 देखें हाँ 2 0 था तो 2 digit के बाद हमने decimal लगा दिया मतलब यहाँ पर लगा दिया मा लिजे कोई number है 2346 by 10 तो इसका decimal कैसे representation होगा 234.60 और चलिए number देखें 583 by 100 ठीक है इसको हम कैसे करेंगे 5.83 दो देखें हाँ पर 0 है तो हमने 2 digit के बाद decimal लगा दिया ठीक है इस तरह हम आसानी से decimal representation कर सकते है कब जब denominator होगा 100 के form में ठीक है तो चलिए अपने question के बाद चलते है 9 by 8 तो हमको यहाँ यह सोचने कि हम 8 में क्या multiply कर दें कि 100 के form में आ जाए ताकि हम इसको आसानी से decimal में change कर सके तो इसके लिए एक trick है चलिए देखते हैं तो सबसे पहले हमको इस denominator 8 का prime factorization निकालना पड़ेगा ठीक है चलिए निकाल लेते हैं 8 का prime factorization क्या होता है 2 into 2 into 2 होता है ठीक है friends हमको ठीक इसका उल्टा लेना है यहनि 2 into 2 into 2 है तो हमको 5 into 5 into 5 लेना है यहनि जितने बार 2 है उतने बार 5 लेना है और अगर जितने बार 5 आता है उतने बार 2 लेना है ठीक है friends 5 into 5 है तो हमको 2 into 2 लेना होगा, इस इसको आप याद रखियेगा, क्योंकि इस Chapter में, वेनी, Worksheet 1 में, और Worksheet 2 में, 2 5 का ही खेलेज़न्स ठीक है, अगर 2 है, तो 5 लेना है, 5 है, तो 2 लेना है, ठीक है, लेकिन कितने बार लेना है, जितने बार 2 होगा, उतने बार 5 है, उतने ब 125 का हम इस rational number के numerator और denominator से multiply कर देंगे, ठीक है, तो चलिक करते हैं, 9 by 8 into 125 by 125, ठीक है, अब multiply कर देंगे, इसका 9 into 125 तो क्या हो जाएगा, 1125, ठीक है, by 8 into 125 करेंगे, कितना जाएगा, 1000, ठीक है, अब देखेंगे, मेरा denominator जो है, 100 के form में हो गया है, तो हम इसको आसानी से convert कर सकते हैं, decimal में, तो चलिक कर लेते हैं, देखें, 1125, कितना यहाँ पर 0 है, देखें, 123, यानि 3 डिजिट पर यहाँ पर decimal लग जाएगा, तो है, देखें, 123 जेगा पर decimal लग जाएगा, ठीक है, अब चलिए हम अपना next question देखते है, क्या है यहाँ पर, 615 by 125, अब देखें, denometer इसका कितना है, 125 ठीक है, तो 125 का हमको prime factor से निकालना पड़ेगा, क्या होगा, 5 into 5 into 5, ठीक है, तो हमको यहाँ पर ठीक इसका उल्टा लेना है, क्या लेंगा हम, 2 into 2 into 2, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, 2 into 2 into 2, ठीक है जैंस, अब देखें, 2 into 2 into 2, कितना होता है, 8 होता है, ठीक है, तो इस 8 का हम, इस rational number के numerator और denominator से multiply करेंगे, ठीक है, चली करते है, 615 by 125 into 8 by 8, ठीक है जैंस, क्या हो जाएगा, आप है, multiply करेंगे, 615 into 8 करेंगे, 4920, ठीक है जैंस, by 125 into 8 करेंगे, 1000, ठीक है जैंस, अब देखें, हमारा denominator 100 के form में आ गय ठीक है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, आसानी से इसको decimal में change कर सकते हैं, चली करते हैं, देखेंगे, पहले नंबर लिग लिजिए, 4920, कितना जिरो देखेंगे, 3, तो 3 डीट में हम यहापे decimal लगा देखेंगे, ठीक है, तो अब आप समझ गया होंगे, कि आगर किसी rational number का denominator 100 के form में है, यहनि, 10, 100, 1000, 10,000, लाग के form में है, तो हम उसको आसानी से convert कर सकते हैं, decimal में, तो आपको हर बार आशा rational number नहीं मिलेगा, जिसके denominator को हम 100 के form में convert कर सके, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, तो इसके लिए हम क्या करना पड़ता है, यहनि, long division method हम आप लिखते हैं, 16 का क्या होगा, 2 x 2 x 2, 2 x 2, 2 x 4, 2 x 8, 2 x 16, ठीक है, देखिए कितने बार 2 है, यहाँ पर 4 टाइम्स है, तो हम इसका उल्टा कहलेंगे, 5, 2 है तो 5, 5 है तो 2, ठीक है, हम 4 टाइम्स यहाँ पर 5 लिखेंगे, 5 x 5 x 5, ठीक है, तो कितना होता है, 5 x 5 जा, 25, 25, 5 जा, 125, 125 x 5 कितना हो जाएगा, 6 x 2, 5, यहीं कितना है, 6 x 2, 5, यहीं हमको क्या करना है, देखिए, 1 x 16 x 6 x 2, 5 x 6 x 2, 5, ठीक है जोंट्स, अब हम इसको मल्टिप्लाइ करेंगे, तो हमारा कितना हो जाएगा, 6 x 2, 5 x 16 x 6 x 2, 5 करेंगे, तो हमारा एंसर कितना जाएगा, 10,000 आ ठीक है अब हम इसको आसानी से decimal में change कर सकते हैं देखिए यहाँ पर 0 कितना है 1, 2, 3, 4 ठीक है तो हम यहाँ पर पहले लिखेंगे 6, 2, 5 कितने digit के बाद हमको decimal लगाना है 4 तो हमारे पास कितना digit है थी कि 1, 2, 3 है तो एक और चाहिए यहाँ पर लगा देंगे और point यहाँ पर ऐ 5 into 2 होता है थीक है तो हम क्या लेंगे 5 into 5 लेंगे ठीक है 5 into 5 लिया 5 into 5 कितना होता है जैंस 25 होता है यहाँ हमको इसमें 25 by 25 multiply करना है तो चली कर देते हैं 3 by 4 minus into 25 by 25 ठीक है multiply कर देंगे कितना हो जाएगा 3 into 25 कितना होता है 75 यहनि minus 75 by 4 into 25 हो जाएगा 100 ठीक है अब हमको क्या करना है इसको decimal में change करना है ठीक है तो हम यहाँ पर लिखेंगे minus और यहाँ लिखेंगे 75 ठीक है कितना 0 है देखिए 2 0 है दो डिजिक्री बाद हमको यहाँ पर decimal लगाना है यहाँ नेक्ट देते है 59 by 200 तो हमको इसको क्या करना है डिनोमेरेटर ऐसा बनाना है किस फ़र्म में बनाना है ताकि हम आसानी से decimal में convert कर सके ठीक है तो मैंने आपको बता है देखिए यहाँ पर इसका प्राइम फेटरेशन निकालना इस ठीक है तो आप यहाँ पे एक यहाँ निकलेगा तो आप हमको इसका उल्टा लेना है तो का उल्टा क्या होगा यहाँ यहाँ तो हम लेंगे 5 यहाँ फाइव फाइव इस में multiply करेंगे ठीक है तो चली करते हैं यहाँ पे 59 by 200 इंटू 5 by 5 ठीक है इसको multiply कर देंगे तो कितना आजाएगा 295 यह कितना हो जा यहाँ पर देखे थी है 1-2-3 तो 3 डिजिन के बाद हम यहां पर डेसिमल लगा देंगे तो इस जगह समय लगें पर हमाइनस 24 तो सबसे पहले हम इसका प्राइम फैक्टरेशन निकालेंगे 25 , 25 का निकालेंगे तो क्या होगा 5 इंटू 5 होगा ठीक है तो हमको इसका ठीक 24 by 25 into 4 by 4 तो कितना हो जाएगा minus 96 by 25 into 4 हो जाएगा 100 इसको decimal में change कर देते हैं minus 96 देखें कितना 0 है दो 0 है यह नहीं 2 डिजिट पे decimal लगेगा यह नहीं इस जगह पे decimal लगेगा जुट्स ठीक है तो चलिए जुट्स देखते हैं next rational number क्या है minus 53 by 250 तो हमको यहाँ पर prime factorization 250 का नहीं निकालना है जुट्स किसका निकालना है शिरिफ 25 का निकालना है ठीक है तो चलिए निकाल लेते हैं देखें आपे 25 का क्या होगा 5 into 5 हो जुट्स ठीक है तो इसका हमको ठीक उल्टा लेना है क्या लेना है चली multiply कर लेते हैं minus 53 into 4 क्या हो जाएगा minus 212 हो जाएगा ठीक है और 250 into 4 कितना हो जाएगा 1000 हो जाएगा ठीक है अब हम इसको आसानी से decimal में change कर सकते हैं तो पहले हम इसको लिखने minus 212 ठीक है देखी कितना जूरो है 123 यह नहीं हमने 3 digit पे decimal लगाना है ठीक है तो कहां पे लगाएंगे इस जिगा पे लगाएंगे और यहां पे ऐसे 0 लगा देगे ठीक है जोंस चलिए next question देखें यहां पे 47 by 400 ठीक है तो यहां पे आपको 400 का prime factoration नहीं निकालना है किसका निकालना है शिरिफ 4 निकालना है ठीक है 0-0 को consider नहीं करना ठीक है तो शनी को इसमें क्या 47 by 400 into 25 by 25 ठीक है तो कितना हो जाएगा 1175 यहीं कि 47 into 25 आप करेंगे तो 1175 आपको मिलेगा by नीची कितना हो जाएगा 400 into 25 कितना हो जाएगा 10,000 हो जाएगा ठीक है अब चले हम इसको decimal में change कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा देखिए लिख लेंगे 1175 ठीक है कितना 0 है देखिए 1234 यहनि 4 डिजिट पे हाँ पर decimal लगेगा ठीक है यहनि कहाँ पर लगेगा देखिए मेरे पास 4 डिजिट है अल्रडी हाँ पर हम decimal लगा देंगे 0 ठीक है चले नेक्स्ट कोशन देखिए 27 by 800 ठीक है अब देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ एट का प्राइम फेक्टरेशल निकालना है ठीक है तो एट का क्या होता है देखिए 2 इंटू 2 इंटू 2 ठीक हमको इसका उट डेना है क्या लेंगे 5 इंटू 5 इंटू 5 ठीक है 27 इंटू 125 तो हमको क्या मिलेगा 3375 by 800 इंटू 125 हम करेंगे तो कितना मिलेगा च्रेंट वन लाग हमको यहाँ पर मिलेगा यानि वन लिखके हमको कितना जूरो लिखना है फाइफ 12345 ठीक है चले विसको डेसिमल में कर लेते हैं तो लिखते है 3375 देखे कितना जूरो है 12345 और डिजिट में पास कितना है 4 है तो 10 और हमको इधर लगाना पड़ेगा यहाँ पर लगाएंगे और डेसिमल इस जिगा पर लगेगा ठीक है चले नेक्ट कोशन देखिए 139 by 625 तो 625 का हम प्राइम फेक्ट्रेशन निकालेंगे तो क्या निकलेगा चले देखिए 625 पे निकलेगा 5 इंटू 5 इंटू 5 ठिक है यहनी 5-5 जा 25 25 5 जा 125 125 इंटू 5 625 ठीक है अब हमको ठीक इसका उल्टा लेना है तो क्या लेंगे 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 ठीक है तो क्या होगे देखिए 22 जा 4 तो हम होगो क्या मल्टिप्लाइग करना है 16 का मल्टिप्लाइग कर लेते हैं 139 इन्टू 16 भाइग अब दीखिए 139 इन्टू 16 आप करेंगे तो क्या मिलेगा यहां पे 2224 इन्टू 16 आप करेंगे तो यहां पर क्या मिलेगा आपको 10,000 मिले का ठीक है तो यहां लिखे देते हैं 1-0-0-0-0 ठीक है अब चले हम इसको decimal के form में convert कर लेते हैं 2-2-2-4 ठीक है कितना जूरों देखिए 1-2-3-4-4 डिजिट पे किसका प्राइम फेक्टरेशन नहीं निकालना है किसका 1-2-5-0 का हमको किसका निकालना है शिरिफ 1-2-5 का ही निकालना है ठीक है तो चले निकालते हैं 1-2-5 का प्राइम फेक्टरेशन देखिए क्या हो याग 1-2-5 यह नहीं 5-5-5 ठीक है तीन बार 5 लिया है तो हमको तीन बा 286 by 1250 into 8 by 8 ठीक अब देखिए हमारा डीनोमेटर कितना आ जाएगा 1250 into 8 करेंगे तो नीचे आ जाएगा 10,000 ठीक अब यहां किता आ जाएगा 25488 multiply करेंगे तो किसको 3186 into 8 को करेंगे तो 25488 हमारा आ जाएगा अब हम इसको आसानी से decimal में change कर सकते हैं ठीक है तो चलिए देखिए 25488 कितना यहां पे 0 है देखिए 1234 यह नहीं 4 डिजिट पे हमारा यहां पे decimal लग जाएगा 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 1234 इस जगा पे decimal लग जाए ठीक है चलिए नेक्स कोशन देखते है 133 by 25 तो इसे आप ऐसे भी सो सकते हैं कि 25 में हम क्या multiply करने क्यों 100 हो जाए नहीं 4 करना हमको ठीक है और ऐसे भी देख लीजिए 25 का फाइन फ्राइन क्या होता है 5 इंटो 5 ठीक है हमको इसका उल्टा लेना क्या हो जाए का 2 इंटो 2 तो क्या होता है 4 यह निए 4 by 4 हमको इसमें multiply करना है ठीक है 133 by 25 इंटो 4 by 4 तो multiply करें कितना हो जाएक है 532 by 25.4 कितना होता है, 100, ठीक है, अब हम इसको आसानी से decimal में convert कर सकते हैं, देखें कितना है, 1, 2, तो दो डिजिट में हमको decimal लगाना है, इस जगा पे हम decimal लगा देगे, ठीक है, तो इस देंट्स मेरा हाँ पे work sheet 1 खतम हुआ, next video हम देखेंगे work sheet 2, ओके, thanks friends.